है बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। मास्टर गुलाम हसन छुस नईमि जमात हंदन तुलबान तो तलब तलबातन हंदिस खदमतस मंज हाजिर। वाद मुताबिक पनुन अडलुक टॉपिक हेत दीवानी मरहूम की याद में उसके जो बाकी मांदा सवालात, दरसी सवालात हैं, आज वही लेकर आपकी खिदमत में फिर से हाजिर हुआ हूँ। बच्चों, कल हमने ग्रामर का मौजू उठाया था मसदर के मुतलिक, क्योंकि आपने पढ़ा है मसदर किसे कहते हैं और मसदर के अकसाम मसदर असली या वसफ़ी और मसदर जाली या मरकब। क्योंकि कल हमने एक पार्ट किया है मसदर जाली का, आज उसका दूसरा पार्ट करने जा रहे हैं, दूसरा हिस्सा। उसके मुतलिक आप जान गए हैं कि कैसे हम मसदर जाली बनाते हैं। आज हम फिर उसका दूसरा पार्ट करेंगे। दर्जा ज़ैल इस्मों में तब्दीली करके मसदर जाली बनाइए। दर्जा ज़ैल इस्मों में तब्दीली करके मसदर जाली बनाइए। बच्चों, आपको मालूम है कि हम जो हमारी इस उर्दू ज़बान में दूसरी ज़बानों से लफ्ज़ आए हैं, हम उनका मरकब कैसे बनाते हैं। हम उनसे ना लगाकर, मसदर ना लगाकर, मसदर की अलामत ना लगाकर मसदरी जाली बनाते हैं। आज चूँकि कुछ अल्फाज दिए हैं, उनके मसदरी जाली बनाने हैं। मसलन शर्म है, फरमान है, सोच है, खेल है, लड़ाई, लपेट, मोड़। इनको हमें मसदरी जाली में तब्दील करना है। शर्म, इससे मैंने लिखा है, इसको ना लगाना है पीछे, शर्माना। फरमान है, फरमाना। सोच, सोचना। खेल, खेलना। लपेट, लपेटना। लड़ना, लड़ाई, लड़ना। मोड़, मोड़ना। देखो बच्चों, ये थे चंद अल्फाज जिनके साथ हमने ना लगाकर या कोई तब्दीली करके उनका या ये जो मसदरी जाली है, मसदरी जाली कैसे बनाया जाता है उनका हमने बनाया है। अब आप समझ गए हैं कि मसदरी जाली कैसे बनाया जाता है। अब एक और सवाल है आपके इस दरसी किताब में, साबिका। साबिका किससे कहते हैं? देखो बच्चों, किसी इसम के सामने पहले अगर कोई हरफ लगाया जाए और एक नया लफ्ज़ वजूद में आता है, उससे हम साबिका कहते हैं। अंग्रेज़ी में उसे प्रीफिक्स बोलते हैं। मिसाल के तौर पर किसी इसम या लफ्ज़ के पहले कोई लफ्ज़ लगाने या जोड़ने से नया लफ्ज़ वजूद में आता है, उससे साबिका कहते हैं। जैसे अगर हम ज़बान लेते हैं, ज़बान आप समझ गए ना, ज़बान जिसे हम बातें करते हैं, बात करते हैं, ये ज़बान है, ज़बान से हम बातें करते हैं। और अगर हम इसके सामने बे लफ्ज़ लगाएंगे, बे बे बोड़िए, तो ये बन जाता है बेज़ुबान। बेज़ुबान यानी जिसकी ज़बान नहीं है। या बद लगाएंगे तो बनता है बद ज़बान। बद ज़बान यानी जिसकी ज़बान सही नहीं, जिसके अखलाक अच्छे नहीं है। इसी तरह से बच्चों, आपके इस दरसी किताब में कुछ इसम दिए गए हैं जिनके सामने आपको बे लगाना है और नए अल्फाज बनाने हैं। मसलन रहम है, वक़्त है, मरावत है, करार है, अदब है, बुनियाद है, होश है। इनके सामने बे लगाकर प्रीफिक्स बे यानी साहिब का बे लगाना है आपको। इनको मैंने आपके लिए, आपकी आसानी के लिए लिखा है। रहम बेरहम, वक्त बेवक्त, मरावत बेमरावत, करार बे लगाया इसके आगे बेकरार, अदब इसके सामने आगे बे लगाया बेअदब, बुनियाद आगे बे लगाने से बेबुनियाद बनता है, होश बेहोश। यानी हर लफ्ज़ या हर इसम का माने बदल जाता है, नया लफ्ज़ बन जाता है। रहम के माने आप समझ गए ना, अल्लाह हम पर रहम करे। बेरहम उसको कह, कहते हैं वो रहम। बेरहम मतलब है जालिम, किसी जालिम को हम कहते हैं ये बेरहम आदमी है। वक्त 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 पर फूल खिलते हैं, यानी वक्त से मुराद है ज़माना। बेवक्त, बेवक्त की मौत, यानी हम बोलते हैं वो, वो बेवक्त बेवक्त मर गया, यानी उसको मरना था लेकिन वो वक्त से बेवक्त मर गया, यानी जब उसको मरना नहीं चाहिए था तब ये मर गया। मरावत बेमरावत, करार बेकरार, बे लगाने से बेकरार बन, बनता है। अदब के सामने आगे अगर हम बे लगाएंगे तो बेअदब बनता है। इसी तरह बच्चों बहुत सारे अल्फाज होते हैं होंगे, बहुत सारे इसम होंगे जिनके साम सामने हम बे लग साहिब का बे लगाएंगे तो वो लफ्ज़ नया बनता है और उसका मायने बदल जाता है। इसी को प्रीफिक्स कहते हैं या साहिबका कहते हैं।
एक और सवाल है बच्चों आपके लिए इस दरसी किताब में कि कुछ इसम दिए गए हैं, उनके आपको मुज़क्कर या मोनस या तज़कीर तानीस करना है। मुज़क्कर आपको मालूम है, मुज़क्कर वो लफ्ज़ जो नर के लिए बोला जाता है और जबकि मोनस मादा के लिए बोला जाता है। यह आपने पिछली क्लासों में भी पढ़ा होगा और आज कुछ इसम यहाँ दिए गए उनको उनके उनका तज़कीर तानीस आपको करना है या मज़ाकर मोनस लिखना है। आपकी आसानी के लिए मैंने यहाँ लिखा है मुज़ाकर मोनस, मुज़ाकर मोनस, मुज़ाकर मोनस। देखो पहला लफ्ज़ है खाउंद। अब आपको पता है खाउंद का मोनस आएगा बीवी। इसी तरह मरहूम, अगर मर्द होगा तो हम मरहूम लिखते हैं, अगर औरत होगी तो उसके लिए हम मरहूमा लिखते हैं। बाई आपको मालूम है बहन, वालिद, वालिदा, साहिब, साहिबा, नाई, नायन, धोबी, धोबन, दादा, दादी। देखो ये मुज़क्कर और मोनस से मुतल्लिक है। आपको ये अल्फाज यहाँ लिखने की ज़रूरत नहीं थी, लेकिन आपकी आसानी के लिए यहाँ मैंने लिख डाले हैं। बच्चों इस तरह से हमने जो हमारा टॉपिक था दीवानी मरहूम की याद में, उसके जो वो दरसी सवालात थे उनको हमने मुकम्मल कर दिया। इसमें जो ये ग्रामर का टॉपिक है आपने पढ़ा है मसदर, मसदर असली और मसदर जाली पढ़ा है आपने, उसके मुतल्लिक जो सवालात थे वो आपने किए हैं। इसी तरह से साबिका आपको साबिका से मुतल्लिक आपने जानकारी हासिल की, साबिका किससे कहते हैं, कैसे साबिका इसम या लफ्ज़ के सामने कैसे लगाया जाता है और कैसे नया लफ्ज़ वजूद में आता है। इसी तरह से आपने मुज़क्कर मोनस के मुतल्लिक जो आपसे पूछा गया सवाल, इसका जवाब भी आपने लिखा है और आप समझ गए मुज़क्कर मोनस क्या होता है। प्यारे बच्चों, यह आज आपका ये जो लेसन था ये मुकम्मल हुआ। आपसे मैं गुजारिश करता हूँ कि आप इस लेसन को पूरी तरह से अपनी कापियों में जो मैंने लिखा है नोट, ये नोट आप अपनी कापियों में उतार कर लिखेंगे, इस इसके लिए लिखने की प्रैक्टिस करेंगे। एक इससे दो फ़ायदे आपको, एक तो आपको समझ में आएगा, दूस, दूसरी बात यह कि आपको लिखने की प्रैक्टिस, लिखने की मश्क हो जाएगी। आप इसको कॉपी पर उतारना और थोड़ी सी तवज्जो के साथ इसको पढ़ना ताकि आपको समझ में आएगा। इंशाअल्लाह बच्चों, कल फिर आपसे मुलाकात होंगे एक नया सबक लेकर, एक नए दिन की शुरुआत करेंगे इंशाअल्लाह रहमान। तब तक के लिए खुदा हाफिज़। फॉलो एस ओ पीज़, ये ज़रूरी है ताकि हम सेहतमंद रहे। वसलाम।